फिस्टुला भगंदर में सर्जरी होने के बाद जल्दी रिकवर करने के लिए कौन से योगासन करें? Yoga for fistula. फिस्टुला जिसे हम भगंदर भी कहते हैं, यह मलद्वार यानी एनल कैनल में होने वाली एक बीमारी है। फिस्टुला होने पर बेहद दर्द होता है। इसमें एनल कैनल के आसपास छेद हो जाता है, जिसमें दर्द होने के साथ पस भी निकलता है। इसका इलाज ना किया जाए तो पस लगातार निकलता रहता है और बाद में पेशेंट को यह फोड़े के रूप ले लेता है। कब्ज की समस्या लगातार बनी रही तो फिस्टुला होने की संभावना बढ़ जाती है। फिस्टुला के लक्षणों में यानी फिस्टुला सिम्टम्स की बात करें तो इसमें जो मलद्वार के पास खुजली होती है, दर्द होता है, सूजन हो जाती है, कंटिन्यू पस निकलता रहता है, मलत्याग करने में भी तकलीफ होती है। इसका इलाज लेजर सर्जरीज के जरिए संभव है। हालांकि फिस्टुला को आप योग के जरिए आप उसका इन्फेक्शन कम कर सकते हैं। फिस्टुला की समस्या से बचने के लिए आप प्रतिदिन कुछ आसन से योग जैसे वज्रासन, जिसे थंडरबोल्ट पोज कहते हैं, या आप मलासन कह सकते हैं, वेस्ट इवैक्यूएशन पोज उसे कहते हैं, या बाद में प्रपादासन यानी टिप टॉप पोज का अभ्यास करें। इन योगासनों को नियमित करने से आप फिस्टुला जैसी बीमारी से बच सकते हैं। हिमालयन सिद्ध के ग्रैंड मास्टर अक्षर ने फिस्टुला होने पर योग करने के फायदे, फिस्टुला की सर्जरी होने के बाद कब और कितनी देर तक करना चाहिए आदि प्रश्नों के विस्तार से जवाब दिए हैं। फिस्टुला में यानी भगंदर में सर्जरी होने के कितने दिनों बाद और कब तक योगासन करना चाहिए, इस दौरान किन बातों का ख्याल रखें। पहले देखते हैं फिस्टुला का इलाज, यानी फिस्टुला ट्रीटमेंट में यदि सर्जरी हुई है या लेजर ट्रीटमेंट हुआ है कि उस व्यक्ति को कुछ बैठने वाले पोस्चर्स जैसे सुखासन, पद्मासन को देर तक करने से बचना चाहिए। इन परिस्थितियों में सिर्फ वज्रासन करना ही सुरक्षित होता है। इसके साथ ही आप चंद्र नमस्कार भी कर सकते हैं, जो फिस्टुला को जल्द से जल्द ठीक करने में बेहद प्रभावी होता है। लेजर सर्जरी करने के बाद कम से कम 15 से 20 दिनों तक योग ना करें। लगभग 3 से 4 सप्ताह के अंतराल के बाद ही आप धीरे-धीरे प्राणायाम या भस्त्रिका प्राणायाम जैसे हल्के सांस लेने वाले एक्सरसाइज के साथ योग अभ्यास को फिर से शुरू कर सकते हैं।
हलासन और सर्वांगासन फिस्टुला के इलाज में बेहद प्रभावी हो सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इन पोजेस में रक्त यानी आपके गुदा की ओर उल्टा बहता है। यह फिस्टुला जैसी स्थिति को ठीक करने में बेहद फायदेमंद हो सकता है। एक ही स्थान पर बहुत देर तक बैठने से बचें। अपनी डाइट पर ध्यान दें। जीवन शैली में आवश्यक परिवर्तन करें जो फिस्टुला के उपचार और रोकथाम में आपकी सहायता कर सके। फिस्टुला की सर्जरी होने के बाद खास सावधानी बरतें क्योंकि लंबे समय तक बैठना बेहद जोखिम भरा साबित हो सकता है। ऐसा करने से गुदा क्षेत्र यानी एनल रीजन में ब्लीडिंग भी हो सकती है। सख्त आहार यानी स्ट्रिक्ट डाइट को फॉलो करें जिसमें घर का बना खाना शामिल हो। तेज मसालेदार प्रसंस्कृत भोजन यानी प्रोसेस किया हुआ फूड और नॉनवेज यानी मांसाहार भोजन से पूरी तरह से परहेज करें। योग करने का सबसे बेहतर समय क्या है? योग का अभ्यास करने का सबसे आदर्श समय सुबह होता है। जब तक आप पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाते तब तक किसी भी प्रकार की एडवांस पोजेस करने से बचें। आसान मुद्राओं का अभ्यास करना ही आपके लिए बेहतर होगा। योगासन की मदद से फिस्टुला को कंट्रोल करने की संभावना कितनी होती है? कुछ आयुर्वेदिक दवाएं हैं जिन्हें भारी रूप से लगाने के साथ खाया भी जा सकता है। जिनकी फिस्टुला की सर्जरी हुई है उन्हें जल्दी ठीक होने के लिए यह सुझाव दिया जाता है। मेडिकल टेक्नोलॉजी के एडवांस होने से आप बिना किसी जटिलता के फिस्टुला का सुरक्षित और सफल इलाज करवा सकते हैं। अभी देखते हैं कि क्या सर्जरी के बाद योग करने से फिस्टुला दोबारा नहीं होता है। योग एक समग्र उपचार है यानी होलिस्टिक ट्रीटमेंट है। योग इन समस्या से पीड़ित लोगों को एक प्रभावी समाधान खोजने में मदद कर सकता है। साथ ही योग एक संपूर्ण स्वास्थ्य में भी सुधार करता है। नियमित रूप से योग का अभ्यास करने के साथ-साथ आप स्वस्थ आहार यानी हेल्दी डाइट का भी सेवन करें। जहां तक संभव हो जल्दी रिकवर करने के लिए आयुर्वेदिक दवा भी लें। किसी भी बीमारी से बचना है तो इलाज से बेहतर रोकथाम होता है। यदि आपको फिस्टुला है तो बेहद जरूरी है कि अपने खान-पान और जीवन शैली को आदतों पर ध्यान देना। तनाव से बचने और पेट के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए योग एक बेहतरीन तरीका हो सकता है। योग के जरिए आप कब्ज यानी constipation जैसे पाचन संबंधी समस्याओं से भी बच सकते हैं। इसके साथ-साथ हम देखते हैं कि योग के फायदे। भगंदर के साथ-साथ मांसपेशियों के लचीलेपन में सुधार लाता है, बाद में शरीर के आसन और अलाइनमेंट को ठीक करता है। ये जो योग है बेहतर पाचन तंत्र प्रदान करता है।
इसके साथ साथ आंतरिक अंग को मजबूत करता है, अस्थमा का इलाज करता है, मधुमेह का इलाज करता है। अगर आप निरंतर योग करते हैं तो दिल संबंधित समस्याओं का इलाज करने में मदद करता है। इसके साथ साथ त्वचा के चमकने में मदद करता है, शक्ति और सहन शक्ति को बढ़ावा देता है, एकाग्रता में सुधार लाता है, मन और विचार नियंत्रण में मदद करता है। बाद में चिंता, तनाव और अवसाद पर काबू पाने के लिए मन शांत रखता है, तनाव कम करने में मदद करता है, रक्त परिसंचरण यानी ब्लड सर्कुलेशन और मांसपेशियों के विश्राम में मदद करता है, वजन घटाना और चोट से संरक्षण करता है। ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने भगंदर के ऊपर योग का कैसे बेनिफिट्स है वो हमने देखा है। चलो ठीक है, तो मिलते हैं इसके बाद वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।